दोस्तों, bihar deled प्रवेश परीक्षा 2024 एंट्रेंस एग्जाम का चलिए आप सभी कट ऑफ देखिए। सरकारी कॉलेज कट ऑफ कितना पर admission होगा, सभी कैटेगरी का कट ऑफ आप लोगों को बताने वाले हैं। General, EWS, BC, EBC, SC, ST सभी कैटेगरी का चलिए फटाफट आप सभी एक्सपेक्टेड कट ऑफ देखिए। सबसे पहले दोस्तों आप सभी अपना आंसर की मिला लिए होंगे तो फटाफट कमेंट करके बताइए कि 2024 एंट्रेंस एग्जाम में आपका कितना क्वेश्चन सही हुआ है और आप किस कैटेगरी से है। अब चलिए कट ऑफ के बारे में आप सभी देखिए और admission की क्या कुछ है प्रक्रिया, कितना क्या फ़ी लगने वाला है, सभी चीज़ों के बारे में आप सभी को इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो चलिए यहाँ से एक एक करके हर एक चीज़ के बारे में आप सभी देखिए। अब देखिए सबसे पहले admission प्रक्रिया के लिए तो आप सभी यहाँ पर एग्ज़ाम दे चुके हैं और अब अगला जो चरण है admission, तो admission के लिए देखिएगा यहाँ पर रिजल्ट के बाद यहाँ पर अगला जो चरण होता है मेरिट लिस्ट, मेधा सूची। अब इसमें जो भी आपका मार्क्स आएगा, मार्क्स के अनुसार आपको रैंक मिलेगा। रैंक वन टू यानी रैंक वन बहुत अच्छा स्कोर हुआ यहाँ पर, जो सबसे टॉपर रहेंगे उसको रैंक वन मिलेगा। इस तरह से पाँच हज़ार, दस हज़ार, बीस हज़ार, पचास हज़ार, लाख। अब आप सोच रहे होंगे कि क्या मेरा लाख रैंक आएगा तो admission नहीं होगा, ऐसा नहीं है, कैटेगरी वाइज सभी का अलग अलग रहता है, तो बिल्कुल इतना पर भी आपका admission हो सकता है। तो ये है कि अगर आपका एग्ज़ाम ख़राब गया यानी आपका कम क्वेश्चन सही हुआ है तो आप जानना चाह रहे होंगे कि कितना पर मेरा private college में भी कम से कम admission हो जाए, क्योंकि देखिए आप सरकारी से कीजिएगा तो ये रहेगा कि आपको फ़ी कम लगेगा और प्राइवेट से कीजिएगा तो फ़ी अधिक लगेगा, लेकिन दोनों डिग्री का बराबर वैल्यू है। अगर आप चाहते हैं टीचर बनना तो प्राइवेट से कीजिए या फिर सरकारी से, इससे कोई खास फर्क नहीं पड़ने वाला है। तो सभी चीज़ों के बारे में चलिए यहाँ से एक एक करके देखिए। तो सबसे पहला जो चरण है प्रवेश परीक्षा के लिए, तो इसके लिए देखिएगा यहाँ पर प्रवेश प्रक्रिया जो admission प्रोसेस है, मेधा सूची मेरिट लिस्ट तैयार किया जाएगा। इसमें दो तरह का मेरिट लिस्ट आता है, एक देखिएगा तो साइंस का अलग, एक आर्ट्स का अलग। और सीट कितना क्या है यहाँ पर आपको देखिए प्राथमिकता कॉलेज चॉइस करवाया जाएगा और उस अनुसार मार्क्स के आधार पर, रैंक के आधार पर आपको कॉलेज मिलने वाला है। अब हम आप लोगों को जब ये काउंसलिंग की प्रक्रिया होगी तो उस समय एक वीडियो के माध्यम से आपको अच्छे से क्लियर कर देंगे किस तरह से आपको कॉलेज चूज करना है। अगर आप अच्छे तरीके से कॉलेज चूज करते हैं तो कम मार्क्स पे भी आपको अच्छा कॉलेज मिल जाएगा, यानी सरकारी कॉलेज मिल जाएगा। तो आप सभी चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़े रहिए। इसके बाद देखिएगा यहाँ पर आरक्षण का तो अलग अलग कैटेगरी का इस तरह से आरक्षण है और इसके बाद दिव्यांग का भी आरक्षण है, दस प्रतिशत सीट देखिएगा उर्दू विषय के लिए भी आरक्षित है। यहाँ पर admission का सबसे जो मेन प्रक्रिया है दोस्तों, पचास प्रतिशत सीट जो है साइंस वालों के लिए रिजर्व है, पचास प्रतिशत कला यानी आर्ट्स और कॉमर्स को मिला करके, ये दोनों अलग साथ ही है, कॉमर्स अलग नहीं है, तो कॉमर्स और आर्ट्स एक साथ हो गया और पचास प्रतिशत सीट साइंस के साथ। अब सीधा सा ये समझिए अगर टोटल सौ सीट है, ज़्यादातर में देखिएगा सरकारी कॉलेज में सौ सीट है, कहीं पर डेढ़ सौ, कहीं पर दो सौ, तो सौ सीट में से पचास सीट पर admission होने वाला है साइंस वालों का, पचास सीट पर admission होने वाला है आर्ट्स वालों का, इस तरह से हो गया। अब अन्य चीज़ों के बारे में यहाँ से आप सभी देखिए।
इसके बाद देखिए अगला जो होता है यहाँ पर न्यूनतम अर्हता अंक। तो देखिए इसमें जितने भी है लगभग साढ़े छः लाख टोटल फॉर्म फिलअप हुआ था। पिछली बार देखिएगा तो डेढ़ लाख फिलअप हुआ था। अब क्या हो रहा है कि बिहार में टीचर की बहाली बीपीएससी से यानी परमानेंट वाली बहाली होने के कारण से पाँच लाख एक्स्ट्रा इस बार अभ्यर्थी फॉर्म फिलअप किए, यानी कंपटीशन अच्छा खासा रहने वाला है। पहले क्या होता था कि आप एग्जाम दिए तीस नंबर भी ला लीजिएगा तो फिर आपका कम से कम private college में admission हो ही जाता था। लेकिन इस बार ऐसा नहीं है, private college के लिए भी आपको ठीक ठाक मार्क्स लाना पड़ेगा। कितना क्या पर होगा सभी चीज़ों के बारे में क्लियर करने वाले हैं। तो यहाँ पर देखिएगा इसमें जो पास किया जाएगा न्यूनतम अर्हतांक जो है जनरल कैटेगरी के लिए पैंतीस प्रतिशत। ये जो परीक्षा ली गई है टोटल 120 मार्क्स का 120 क्वेश्चन है, तो इसका 35 प्रतिशत आप निकालिएगा तो बयालीस, यानी आपका बयालीस अंक आ जाता है तो आपको पास कर दिया जाएगा। अब यह है कि सीट अगर खाली रहता है तो आपका बयालीस पर admission हो जाएगा, अगर सीट फिलअप हो जाता है फर्स्ट काउंसलिंग में तो इतना पर आपका admission नहीं होगा। इसके बाद देखिएगा रिजर्व कैटेगरी। रिजर्व कैटेगरी का मतलब है E W S, B C, E B C, S C, S T, दिव्यांग, सभी तरह की कैटेगरी, तो तीस प्रतिशत यानी इसमें छत्तीस अंक का कंडीशन है। अब देखिए इसमें नॉर्मलाइजेशन भी है, तो आपको लग रहा होगा कि मेरा नॉर्मलाइजेशन में दस नंबर पंद्रह नंबर बढ़ जाएगा, ऐसा नहीं है। देखिएगा तो सभी शिफ्ट में लगभग लेवल समान ही रखा गया, एक ही तरह का पैटर्न का क्वेश्चन सब कुछ था। तो किसी शिफ्ट में अगर बहुत हार्ड क्वेश्चन रहता है तो उस कंडीशन में चार पाँच मार्क्स बढ़ सकता है और किसी शिफ्ट में दो तीन पाँच मार्क्स घट भी सकता है। तो यहाँ पर नॉर्मलाइजेशन के बारे में भी बताया गया है। तो नॉर्मलाइज्ड मार्क्स के आधार पर आपका फाइनली रूप से रैंक तैयार होगा, मेरिट लिस्ट तैयार होगा, उस आधार पर आपका admission होने वाला है। तो यहाँ से ये देखिएगा तो bihar deled का ऑफिशियल नोटिफिकेशन है। तो यहाँ से आपको ये क्लियर पता चल गया कि सीट जो है दो कैटेगरी में पचास प्रतिशत पचास प्रतिशत, साइंस वालों के लिए पचास और आर्ट्स वालों के लिए पचास प्रतिशत। टोटल सीट की बात करें दोस्तों तो लगभग देखिएगा तो तीस हज़ार सीट है। ये प्राइवेट और सरकारी सभी तरह का मिलाकर के सीट है। सरकारी की बात करें तो इसमें देखिएगा हर जिला में कम से कम एक सरकारी कॉलेज है ही डीएलएड का, कहीं कहीं पर दो भी है। तो इस तरह से देखिएगा तो छः से सात हज़ार जो है लगभग आप समझिए सात हज़ार के अप्रॉक्स में जो सीट है सरकारी कॉलेज का सीट है। तो अच्छा खासा सरकारी कॉलेज का भी सीट है, इसलिए बहुत हाई इसमें कटअप नहीं जाने वाला है। आप सोच रहे होंगे कि नब्बे पंचानवे आएगा तभी मेरा admission हो पाएगा, ऐसा नहीं है। अब चलिए यहाँ से कटअप के बारे में आप सभी देखिए मिनिमम को लेकर क्लियर हो गया। अब देखिए private college में आप सोच रहे हैं कि मेरा कितना पर admission होगा, तो पिछली बार क्या हुआ था कि मिनिमम यानी जिसका भी तीस नंबर था सभी का admission थर्ड काउंसलिंग में नहीं तो लास्ट में स्पॉट कोटा यानी डायरेक्ट admission होता है हो गया था। लेकिन ये है कि आपको इसके लिए एंट्रेंस एग्जाम में भाग लेना ही पड़ेगा। अगर आप फॉर्म भरे हैं तभी यहाँ पर प्राइवेट या किसी भी प्रकार का कॉलेज में admission ले सकते हैं। तो कुल सीट की बात करें तो तीस हज़ार सीट है। इस सीट में से देखिएगा तो छः से सात हज़ार सीट सरकारी कॉलेज का। अब आप ये जानना चाहते हैं कि सरकारी में कितना पर admission होगा, प्राइवेट में कितना पर होगा, तो प्राइवेट को लेकर आपको पहले ही क्लियर कर देते। देखिए पैंतीस प्रतिशत का कंडीशन है जनरल कैटेगरी के लिए यानी बयालीस, और अगर आप रिजर्व कैटेगरी से आते हैं छत्तीस अंक। लेकिन इस बार आपको लगभग इससे दस मार्क्स कम से कम अधिक लाना पड़ेगा। अब देखिए अगर आप जनरल कैटेगरी से आते हैं, अगर आपका साठ मार्क्स है पचपन से साठ, तो आपका आसानी से private college में कम से कम admission हो ही जाएगा।
अगर आप रिजर्व कैटेगरी से आते हैं तो 50 मार्क्स आपको चाहिए इस बार private college में भी admission के लिए। अब लास्ट में देखिए, पहले क्या होता था कि ज़्यादातर लोग प्राइवेट में admission नहीं लेना चाहते थे, सीट खाली रहने के कारण से मिनिमम पर हो जाता था 30 नंबर पर भी लास्ट में admission. लेकिन इस बार ऐसा नहीं है, इस बार जिसको भी मिलेगा, अगर सरकारी मिल गया है तो ठीक है, नहीं तो प्राइवेट सभी करना ही चाहेंगे, इसलिए इस बार कट ऑफ आपको हाई देखने को मिलेगा। ये हो गया दोस्तों private college को लेकर। अब बात करते हैं government college में। तो government college में देखिए दो तरह का यहाँ पर, एक साइंस है, आर्ट्स है। तो साइंस वाले में कट ऑफ आपको हाई देखने को मिलेगा, आर्ट्स के कंपेयर में 10 से 12 नंबर अधिक साइंस वालों का कट ऑफ जाता है और सीट भी आधा आधा है, यानी 50 परसेंट साइंस वालों के लिए और 50 परसेंट आर्ट्स वालों के लिए सीट रिजर्व है। तो सबसे पहले तो आप सभी साइंस वालों के बारे में अच्छे से समझ लीजिए। देखिए साइंस में क्या है कि आपको अगर आप जनरल कैटेगरी से आते हैं तो 80 से 80 प्लस है तो आप उम्मीद रखिए, लेकिन 85 प्लस आपका है तो बिल्कुल आप श्योर रहिए कि आपका admission हो जाएगा। बहुत हाई भी कट ऑफ नहीं जाने वाला, इसी के अप्रोक्स में रहने वाला, एक दो मार्क्स घट बढ़ सकता है। तो 80 से चौरासी के बीच में अगर आप जनरल कैटेगरी से आते हैं, साइंस से संबंधित है, तो आपका admission हो जाएगा। इसके बाद बात करते हैं ई डब्ल्यू एस में। ये admission का मतलब यह है कि सरकारी कॉलेज की बात कर रहा हूँ। ई डब्ल्यू एस की बात करें, देखिए बिहार में क्या होता है कि ई डब्ल्यू एस का cut off B C category से कम रहता है, तो यानी जनरल से कम तो रहेगा ही। तो चौहत्तर से अठहत्तर के बीच में अगर आपका है तो ई डब्ल्यू एस से संबंधित हो गया। चलिए यहाँ पर कैटेगरी भी लिख देते हैं। इसके बाद बात करते हैं दोस्तों बीसी कैटेगरी की। देखिए बीसी कैटेगरी में क्या है कि कट ऑफ आपको हाई देखने को मिलेगा, लेकिन जनरल से लगभग चार से पाँच नंबर का अंतर रहने वाला है, एक दो नहीं, यहाँ पर चार से पाँच का अंतर रहेगा अठहत्तर से लेकर के बेरासी के बीच में। अब बात करते हैं बी ई बी सी कैटेगरी की। तो ई बी सी कैटेगरी में तिहत्तर से लेकर के सतहत्तर क्वेश्चन के बीच में अगर आपका सही है तो admission होने का पूरा चांस है आपका। इसके बाद बात करते हैं दोस्तों एससी कैटेगरी। तो एससी कैटेगरी में अगर आपका सत्तर क्वेश्चन सही है तो सरकारी कॉलेज मिलने का अधिक चांस है। इसके बाद बात करते हैं एसटी कैटेगरी में। तो एसटी में सीट बहुत कम रहने के कारण से आपका बहत्तर से लेकर के तिहत्तर क्वेश्चन अगर सही है, यानी बहत्तर प्लस, तभी जाकर के आपका admission होने वाला है। अब देखिए ये फाइनल कटअप नहीं, ये एक्सपेक्टेड कटअप है, तो जब ये जारी होगा इससे एक दो मार्क्स घट बढ़ सकता है। अब आपका अगर मान लीजिए कम भी मार्क्स है तो ये मत आप सोचिए कि मेरा admission ही नहीं होगा, ऐसा नहीं है। हो सकता है क्वेश्चन का देखिएगा अच्छे लेवल का क्वेश्चन पूछा गया था तो इससे डाउन भी कटअप जा सकता है। इसके बाद बात करते हैं दोस्तों आर्ट्स। तो देखिए आर्ट्स में क्या होता है कि साइंस वालों कंपेयर में 10 से 12 नंबर का अंतर रहता है। तो अगर आप आर्ट्स से संबंधित है, जनरल कैटेगरी से अगर आपका सत्तर बहत्तर क्वेश्चन, अगर मान लीजिए आपका चौहत्तर पचहत्तर सही हो गया है तो बिल्कुल आपको सरकारी कॉलेज मिल जाएगा। तो जनरल कैटेगरी में बात करें तो बहत्तर प्लस। इसके बाद बात करते हैं ई डब्ल्यू एस। तो ई डब्ल्यू एस में देखिए यहाँ पर छियासठ प्लस, यानी कि अगर आपका पैंसठ छियासठ क्वेश्चन सही हो गया है तो आपका admission हो जाएगा। इसके बाद बात करते हैं बी सी कैटेगरी में। तो बी सी की अड़सठ से लेकर के सत्तर, यानी लगभग सत्तर प्लस क्वेश्चन आपका सही है, सत्तर के अप्रॉक्स में। इसके बाद बात करते हैं ई बी सी की।
तो ईबीसी और ईडब्ल्यूएस का कट ऑफ दोनों का लगभग समान ही रहता है, बहुत खास आपको अंतर नहीं देखने को मिलेगा। पैंसठ छियासठ अगर आपका सही है, इसके अप्रॉक्स में एससी की बात करें तो एससी में साठ। इसके बाद बात करते हैं एसटी कैटेगरी, तो एसटी में लगभग पैंसठ क्वेश्चन आपका सही होना चाहिए। एसटी कैटेगरी में सीट ना के बराबर रहने के कारण से इसमें कटअप देखिएगा तो ईबीसी या फिर ईडब्ल्यूएस के अप्रॉक्स में ही रहता है, एससी कैटेगरी से है इसमें जाता है कट ऑफ। तो एसटी कैटेगरी से अगर आप आते हैं तो अगर आपका चौंसठ पैंसठ क्वेश्चन सही है, आर्ट से संबंधित है, तो आपका सरकारी कॉलेज में admission हो जाएगा। देखिए और तीन चार चीज़ों के बारे में आपको क्लियर करने वाले हैं। पहला तो आप जानना चाह रहे होंगे फ़ी के बारे में। देखिए फीस से संबंधित ये है दोस्तों कि अगर आपका सरकारी कॉलेज में admission हो जाता है, इसमें बारह साढ़े बारह हज़ार पर ईयर यानी पच्चीस हज़ार के अंदर आपका, और देखिएगा एस सी एस टी के लिए तो पैंसठ सौ रुपये इस तरह से फ़ी है। तो यानी अगर आप एस सी एस टी से संबंधित है तो बारह से तेरह हज़ार, अगर आप जनरल बाकी अन्य E W S B C B C से है तो फ़ी आपका लगभग पच्चीस हज़ार में डी एल एड कोर्स दो साल का कंप्लीट हो जाएगा। यही अगर आप private college में admission लीजिएगा तो private college में फ़ी फिक्स कर दिया गया एक लाख तीस हज़ार रुपये आपको दो साल का देना पड़ेगा। ये हो गया private college का। आप देखिए इस बार प्राइवेट को लेकर आपको क्लियर हो गया, शुरू में आप लोगों को बताए हैं कि कितना आपका क्वेश्चन सही हुआ है तो आपका private college मिल जाएगा। अब देखिए इससे कम भी दो चार मार्क्स है तो भी आप बिल्कुल उम्मीद रखिए। यहाँ पर यह है कि स्टूडेंट किस तरह से admission लेता। अब देखिए स्टूडेंट अधिक इंटरेस्टेड रहेंगे। अगर फर्स्ट सेकंड तीन तरह का काउंसलिंग होने वाला, पहला काउंसलिंग होगा जो भी सीट खाली होगा, इसके बाद दूसरा काउंसलिंग होगा जो भी सीट खाली होगा, फिर तीसरा काउंसलिंग। तो पहले क्या होता था कि थर्ड काउंसलिंग के बाद भी सीट खाली रह जाता था, लेकिन इस बार क्या है कि पहला दूसरा में ही मैक्सिमम सीट फिलअप हो जाएगा, चाहे सरकारी रहे चाहे प्राइवेट रहे। तो यहाँ पर अगर थर्ड काउंसलिंग तक सीट खाली रहता है तो फिर क्या होगा, कट ऑफ डाउन जाएगा। बीच में होता है क्या है कि कुछ अभ्यर्थी admission लेकर भी, भी छोड़ देते हैं। तो दूसरा काउंसलिंग मान लीजिए यहाँ पर admission हो गया, फिर क्या करते हैं, फ़ी नहीं जमा करते, छोड़ देते हैं, तो फिर सीट खाली चला जाता है, फिर थर्ड में फिलअप होता है और लास्ट में क्या होता है, डायरेक्ट admission भी होता है। डायरेक्ट admission सिर्फ वैसे ही स्टूडेंट का होगा जो यहाँ पर एंट्रेंस एग्जाम के लिए फॉर्म फिलअप के एग्जाम दिए हैं। क्वालिफाई की बात करें तो इसमें जिसका भी यहाँ पर मिनिमम वाला मार्क्स कंडीशन पूरा है पैंतीस प्रतिशत यानी बयालीस मार्क्स, सभी को यहाँ पर क्वालिफाई किया जाएगा। और इसमें काउंसलिंग के लिए कॉलेज ये सब के लिए जो बुलाया जाएगा, जिसका मार्क्स अच्छा रहेगा, रैंक अच्छा रहेगा, उसी अनुसार। तो यहाँ पर आपको कॉलेज चूज करना है काउंसलिंग के समय। तो आप हमारे साथ जुड़े रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम आप लोग वीडियो के माध्यम से अच्छे तरीके से क्लियर कर देंगे कि आपको कितना सरकारी कॉलेज चूज करना है, कितना private college चूज करना है, किस अनुसार, जिससे आपका कम मार्क्स पर भी सरकारी मिल जाए। अगर मार्क्स बहुत ख़राब है तो उस कंडीशन में आपका फर्स्ट सेकेंड काउंसलिंग के अंदर private college भी कम से कम मिल जाए और आपका जो सपना है टीचर बनने का, डीएलएड कोर्स करने का, ये पूरा हो पाए। और दोस्तों आपका कितना मार्क्स आया है सीबीटी एग्जाम में, आपका कितना क्वेश्चन सही हुआ है, फटाफट कमेंट करके बताइए आप किस कैटेगरी से आते हैं, जिससे ये आपको भी देख करके पता चलेगा कि बाकी स्टूडेंट का कितना मार्क्स आया है। फटाफट आप सभी कमेंट करके बताइए।